नमस्कार लाइव इंडिया डिजिटल में मैं आपका स्वागत करता हूँ मैं हूँ दीपक पंत और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ माउंट एवरेश्ट के बारे में कुछ रोचक और अधबुत तक थे समूद्र तल से दुनिया के सबसे उचे परवत माउंट एवरेश्ट की उचाई 8848 मिटर है और जी नेपाल में स्थित है इस परवत का नाम एवरेश्ट इंग्लेंड के वग्यानिक चॉर्ज एवरेश्ट के नाम पर रखा गया है चॉर्ज ने 13 साल तक भारत की सबसे उची चोटियों का सर्विक्षन किया था अभी तक 19 भारतियों ने एवरेश्ट पर चड़ने में सपलता हासिल की है एवरेश्ट के चोटि तक पहुचने के लिए 18 अलग अलग रास्ते हैं अपरेल 2015 में आये बुकम के कारण माउंट एवरेश्ट की उचाई एक इंच कम हो गई है एवरेश्ट पर चड़ने के लिए पहले लगबग 15 लाक रुपे फिज देनी होती थी लेकिन 2015 में नेपाली सरकार ने इसे कम करके लगबग 7 लाक कर दी एवरेश्ट की चोटी पर हावा की रफ्तार 321 किलोमेटर परती घंटे तक पहुच सकती है और यहां कताप मान माइनस 80 डिग्री फेरनाइट तक जा सकता है एवरेश्ट पर 120 टन कच्रा मौझूद है इसमें ऑक्सिजन, टैंक, टैंट आधी सामान शामिल है 2008 से 2011 तक एवरेश्ट पर चलाए गए सपाई अव्यान में 400 किलोग्राम कच्रा हटा दिया गया है पिछले 42 सालों में सिर्फ 2015 को छोड़ कर कोई ऐसा साल नहीं गया जब किसी ने एवरेश्ट की चड़ाई पूरी नाक की हो जॉर्डन रोमेरो दुनिया के सबसे छोटे और जुचिरो मेरो दुनिया के सबसे उम्र तराज इंसान है जिन्होंने एवरेश्ट फत्य की इन्होंने ये कारणामा 13 और 80 साल की उम्र में किया आज तक लगभग 5,000 लोग एवरेश्ट पर चड़ने की कोशिश कर चुके हैं उनमें से करीब 280 लोग चड़ते समय अपनी जान गवा चुके हैं ये सारी बातें जो हमने अभी आपको बताई ये साबित करती हैं कि एवरेश्ट सच मुछ मादभूत है